हेलो, कैसे हो आप सब? मैं SHANTI swagat Karti hun apne youtubechannel SHANTI KI LIFESTYLE में। पहले तो प्रणाम आप सब मेरा स्वीकार करें और धन्यवाद भी कि मेरे वीडियो को एक लाख व्यूज़ देने के लिए, जो मेरी makeupvideo है। Thank you, thank you, thank you so much. तो आज मैं अपने blouse collection share करने वाली हूँ आप सबके साथ, जो मुझ-, जो आप सबको बहुत बहुत पसंद आते हैं। यही उम्मीद कि इस वीडियो को भी आप सब उतना ही प्यार देंगे जितना आप मेरे वीडियो को दे रहे हैं आजकल। तो स्टार्ट करेंगे हम उसी वाइट कलर के साड़ी के ब्लाउज के साथ। उसकी डिटेलिंग मैं शेयर करूंगी कि कैसे मैंने उसको बनाया। आज मैं जो भी ब्लाउज के डिज़ाइन आप सबके साथ शेयर करूंगी वो थोड़े से हैवी है। एक मिनट में मैं पहले पंखा बंद करूंगी वरना मेरी आवाज़ गूंज रही होगी। थोड़ी सी गर्मी चलेगी बट आवाज़ गूंजे ये नहीं चलेगा। तो अब मैंने पंखा बंद कर दिया, अभी आवाज़ मेरी क्लियर आ रही होगी। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे उसी वाइट कलर के ब्लाउज के साथ। ये वाली साड़ी आपको बहुत पसंद आई है। इनका जो नंबर है ना, फ़ोन नंबर, वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। आप ये साड़ी मंगाना चाहते हैं तो ले सकते हैं। कलर अवेलेबल है, स्पॉन्सर वीडियो नहीं है। आप सबने बहुत डिमांड करी है ये वाली साड़ी के लिए। वैसे ये मुझे इंस्टाग्राम से रिसीव हुई थी। आज जितनी भी साड़ियाँ हैं, आ, उनके मैं ब्लाउज़ दिखाऊंगी, वो थोड़े हैवी हैं। तो मेन टॉपिक पे बात करते हैं। वीडियो यूज़फुल होगी तो ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा, प्यार दीजिएगा बहुत सारा। तो आज का जो मेन टॉपिक है कि देखिए, हमारी साड़ियाँ बहुत एक्सपेंसिव होती हैं या फिर बहुत महंगी ना भी हो, लेकिन जो उनका लुक होता है बहुत रिच होता है। तो उसके साथ हम बहुत ज़्यादा तिगड़ बिगड़ नहीं कर सकते आसान भाषाओं में, मतलब कि यहाँ कट किया वहाँ कट किया, ऐसे लटकाया वैसे लटकाया, नहीं कर सकते, सबको पसंद नहीं आती है। तो हैवी ब्लाउज़ के जो फैब्रिक के ब्लाउज़ जो हैवी होते हैं उनके साथ क्या करें, मेन आज का टॉपिक यही है। तो सबसे पहले ये वाइट वाली साड़ी ही देख लीजिए। ये वाइट कलर की जो मुझे साड़ी रिसीव हुई थी, इसके साथ मुझे ये वाला, आ, फैब्रिक रिसीव हुआ था जो दोनों साइड पे इस तरह का वर्क था। अगर मैं इसको डीप नेक कर दूं तो ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, बट मुझे इसको खूबसूरत भी बनाना है साथ साथ में। तो चाहती तो मैं इसका नेट का सिंपल सा बाजू लगा सकती, बट वो चीज़ अच्छी नहीं लगती जितनी इसकी ये स्लीव्स ने इसको खूबसूरत बना दिया। ऐसे तरह के जो, अ, नेट के फैब्रिक के ऊपर वर्क आते हैं, साटन की फैब्रिक के लाइनिंग ही, मतलब जो अस्तर होते हैं ना, वो साटन की फैब्रिक के ही लगाएं, कॉटन के ना लगाएं, वो अच्छे नहीं दिखते हैं। तो मैंने इसमें साटन की फैब्रिक डाली है। मैं समझाने के लिए मैं इतना ज़्यादा कुछ बोलूँगी आप सबके साथ। उसके बाद ये जो, अ, नेट है ये मैंने अलग से लिया, क्योंकि इसके साथ जो नेट आया था ना बहुत थोड़ा थोड़ा इतना ही बाजू बनता, तो मैंने यहाँ पे आधा मीटर नेट लिया और उस पर मैंने यहाँ पे चुन्नटी डाली और उसी साटन के फैब्रिक से मैंने लेस की तरह ये डिज़ाइन बना के लगा दिया। तो ये बा-, ये ब्लाउज हो गया ना बेहद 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 खूबसूरत, जो आप सबको बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। और इसकी, आ, मैं एक और बात आप सबको शेयर कर दूँ। इसके मैंने साइड में हुक दिए हैं, ये देखिए यहाँ से ये साइड से ओपन होते हैं। आ, ये या तो आप चेन लगवा दें या फिर आप साइड में साइड में भी चेन लगवा सकते हैं, साइड में चेन या फिर हुक। चेन ख़राब हो जाते हैं धोने वगैरह पे, बट ये जो साइड हुक होते हैं ना वो ख़राब नहीं होते हैं। चलिए मैं किसी दिन शेयर भी करूंगी कि अपने कपड़ों का रख रखाव कैसे करें। वैसे ये मुझे लूज़ आती है, मैंने खुद ही बनाया है और फिर भी, बट मैंने इस पर ज़्यादा मेहनत नहीं करी, मैंने पहन ली। अब मैं सेकेंड टाइम जब इसको वियर करूँगी तब मैं शायद इसको सही करूँ। तो ये रही मेरी फर्स्ट ब्लाउज। सेकेंड जो मेरी ब्लाउज है वो है मेरी ये सिल्क साड़ी का ब्लाउज जो मैंने अभी पहना था होली में। आप सोचेंगे कि मैं इसको क्यों दिखा रही हूँ, क्योंकि इसमें मैंने कुछ खास कारीगरी करी नहीं है। ये मैं इसलिए क्योंकि ये जो साड़ी थी वो मैंने शॉप से जाके ली थी, आपने सुना हो बनारस में ना लंका पे शॉप है सवेरा करके, वहाँ से मैंने ये वाली साड़ी ली है। और इस साड़ी को, ब्लाउज़ को मैं इसलिए दिखा रही हूँ कि अगर आपके पास एकदम हैवी कोई रिच लुक एक्सपेंसिव है, मेरी मतलब जब तक अब तक ये मेरी सबसे एक्सपेंसिव साड़ी है ये जो मैंने अभी होली में वियर करी थी। तो इसको अगर हाँ, इसको क्या करें कि यहाँ पे अगर हम इसको कट लगा दें, कुछ डिज़ाइन वगैरह डोरिया सोरिया बहुत सारा कर दें, तो वो चीज़ अच्छी बिल्कुल भी नहीं लगेगी। इसको मैंने बिल्कुल ही सिंपल बनाया है, कुछ भी नहीं किया है। ये देखिए मैंने इसको फ्रंट हुक किया है। जो बैक हुक के ब्लाउज होते हैं वो प्रिंस कट में आप अगर बनाते हो तो ही वो अच्छे होते हैं। बाकी अगर जो आपकी फैब्रिक थोड़े से ना एक्सपेंसिव हो तो आप कोशिश करें कि आप फ्रंट हुक करें, ये ज़्यादा टिकाऊ और ज़्यादा अच्छे होते हैं। ये मेरे खुद का अनुभव है, जबकि मैं ज़्यादातर बैक हुक के ब्लाउज़ पहनती हूँ, बट इस तरीके से आप बना सकते हैं या बनवा सकते हैं। इसकी स्लिप्स मैंने बड़ी रखी क्योंकि अगर हम थोड़े से भी यहाँ से हमारा फैट दिखता है ना, वो बहुत बेकार लगता है, वो अच्छा नहीं लगता। तो मैंने इसकी जो स्लीव है वो 12 इंच रखी है। इस पर देखिए इस तरह के ना जरी का वर्क है इस साड़ी पे, पास से आप देखेंगे तो। तो इसमें इसका बॉर्डर भी आ गया पूरा का पूरा, और ये ब्लाउज भी मेरी बहुत अच्छी लगी। मैं फ़ोटो अटैच कर दूंगी आप सबको, होली वाला ब्लॉग देखा होगा आपने। और ये ना थोड़ा ऐसे करके आता है, मतलब ये ऐसे करके, इसमें मैंने ये पाँच रुपए की लेस लगाई, तैयार हो गया मेरा बहुत ही खूबसूरत सा ब्लाउज। और मैंने क्या किया, इसको सुंदर बनाने के लिए इसकी जो लटकन है ना वो इस तरीके से डाल दी। ये सिल्क की साड़ी का मेरा ब्लाउज है। तो मेरे आ, समझाने का मतलब ये है कि जब हैवी फैब्रिक हो या फिर आपका एक्सपेंसिव साड़ी हो तो उसके साथ आप कैसे अट्रैक्टिव और रिच लुक दोनों आप मतलब पा सकते हैं। उसके बाद एक और मेरी ये साड़ी का ये ब्लाउज़ है जिसको मैंने बहुत बार I think छः सात बार पहन चुकी हूँ मैं इस साड़ी को। और ये बन ये आया था इस तरीके से, हाँ ये आया था इस तरीके से। तो यहाँ पे जो आप लोग देखेंगे, यहाँ पे इस तरीके से कट था कि आप ये बहुत ज़्यादा तक डीप कर सकते थे, बट फ्रंट से बहुत डीप हो ये मुझे अच्छा नहीं लगा, तो मैंने इसको बस वी करके इस तरीके से बनाया। और उसके बाद ये इसको मैंने पैडेड ब्लाउज़ बनाया है, बट इसकी जो लंबाई थी ना वो यहीं तक आती आ रही थी, ये जो इसकी लंबाई यहीं तक थी, तो ये ब्लाउज़ बहुत छोटा, इतना छोटा हो रहा था। मैंने क्या किया कि इसमें इसी का फैब्रिक, इसी के बाजू को छोटा किया और इसका फैब्रिक निकाला और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने जोड़ लगा दी लेस के पास। तो इस तरीके से आप अपने ब्लाउज़ की लंबाई को भी अच्छे से रख सकते हैं। अभी प्रेस ये नहीं हुआ है इसलिए थोड़ा सा इसमें आपको सिलवटें नज़र आएंगी। इसके बाद इस तरीके से मैंने इसका बैग बनाया है। इसका बैग भी मैंने एकदम थोड़ा सा ना ऐसे पानी की, थोड़ा सा ऐसे ना यहाँ पे ले आके ना यहाँ से डिज़ाइन मैंने डाल दी कलश की तरह, थोड़ा सा यहाँ से ले आके, और ये बहुत खूबसूरत लगता है। इसमें भी मैंने इस तरीके से लेस डाली है और ये पैडेड ब्लाउज़ है। तो ये भी देखिए देखने में कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। और इसके साथ मैंने कोई छेड़छाड़ नहीं करी है इसके फैब्रिक के साथ। इसके बाद एक और अभी कोई बीच में आ गए थे तो मुझे जाना पड़ा था <laughs> और काफ़ी टाइम के बाद ये फिर मैं कंटिन्यू कर रही हूँ वीडियो, लगभग एक घंटे के बाद मुझे बैठना पड़ा था। तो मैं उस लय में नहीं, होता है ना लय छूट जाती है, एक होता है दिमाग से। तो एक और मेरा ब्लाउज है जो ये वाला है, और ये इस वाले के लिए ये वाला जो ब्लाउज़ है वो माधुरी दीक्षित जी ने ये साड़ी पहनी है, दीदी तेरा देवर दीवाना। मैं वीडियो और फोटो कुछ भी होगा वो लगा दूंगी आप सबके साथ। तो ये जो साड़ी का फैब्रिक था ये भी एक हैवी फैब्रिक था, हैवी वर्क है इस पर, थ्रेड का पूरा वर्क है इस पर। ये देखिए पास से, और छोटा छोटा सा यहाँ पे ना मोती मोती जैसा लगा है वाइट कलर का। तो इसको भी मैं अगर अगर ज़्यादा कटिंग फटिंग करती तो ये उतना खूबसूरत नहीं लगता जितना कि ये सिंपल में लग रहा है। तो सिंपल चीज़ें भी अगर अच्छे डिज़ाइन से बनाया जाए तो वो अच्छे लगते हैं। और इसके ना इस तरीके से और ऐसे करके मैंने यहाँ पे कट लगाए। ये चकोर नेक भी इसमें बहुत प्यारा लगता। इसके पीछे ये देखिए एक डोरी इसकी <laughs> टूट गई है। सिंपल सा मैंने वही सेम गोल गला रखा है और लेस लगाई हुई है। और ये पैडेड ब्लाउज़ नहीं है क्योंकि उस समय मेरे पास नहीं था उपलब्ध। इसकी जो लंबाई है सारे ब्लाउज़ की वो है सोलह इंच। आ, मैं पंद्रह इंच या सोलह इंच की ही ब्लाउज़ पहनना पसंद करती हूँ। लंबाई अच्छी होती है तो ही कोई डिज़ाइन आपका अच्छे से खिल के आता है। तो ये रही मेरी आज के ब्लाउज़ कलेक्शन की वीडियो। उम्मीद करूँगी बहुत सारा प्यार देंगे, पसंद आई होगी। और ये भी आपको आइडिया लग जाएगा कि अगर हैवी और एक्सपेंसिव आपके जो साड़ियाँ होती हैं, जो ब्लाउज़ होते हैं, उनको आप किस तरीके से बना या बनवा सकते हैं। तो मैं मिलती हूँ आप सबसे एक अगले वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखिए, मैं भी अपना बहुत सारा ख्याल रखूँगी। मिलते हैं।